Hello aspirants, welcome to IFAS. So students, अभी रिसेंट में एक news चल रही है यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर, एक डिबेट छिड़ गई है पूरे देश के अंदर। हुआ क्या है, Uttarakhand के चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में ये बिल रखा था यूनिफॉर्म सिविल कोड का, और मेजोरिटी होने के कारण ये बिल उन्होंने, जो उनकी कैबिनेट थी उन्होंने इसको अप्रूव भी कर दिया। तो ये सबसे पहला अपना राज्य बन चुका है इंडिया का जिसने ऐसा एक मूव, मतलब जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है उसको एडॉप्ट किया है। ठीक है, अब कुछ बच्चे कहेंगे कि सर गोवा पहला था, तो अपन ये कहेंगे कि सिंस इंडिपेंडेंस, आजादी के बाद में ये एक पहला राज्य है, और आजादी से पहले जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है वो गोवा में पहले से ही मौजूद है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। ये है मिस्टर पुष्कर सिंह धामी, बड़ा ही कंट्रोवर्शियल ये बिल है। ठीक है, अभी इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी किया जाएगा, तो इसकी जो कॉन्स्टिट्यूशनलिटी है कि ये सही है कि नहीं है, ये पूरा देखा जाएगा। उससे पहले हम लोग भी अपना एक एनालिसिस करते हैं, बिकॉज हमारे हायर एजुकेशन जो टॉपिक है उसके लिए रिलेवेंट है बहुत ज़्यादा। ठीक है, जैसे वो सेट का एग्जाम हो, नेट का एग्जाम हो, assistant professor का हो, या फिर बाद में कोई और कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, उनके अंदर इस तरह के क्वेश्चंस, ये जनरल जनरल अवेयरनेस वाले क्वेश्चन है, ये हर जगह आपके काम आने वाले हैं, चाहे आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। ठीक है, तो स्टूडेंट्स हुआ क्या है पूरा इसको डिटेल में देखते हैं हम लोग। ठीक है, तो ये क्या थी, एक लंबी प्रक्रिया थी। ये जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है ना, ये कोई छोटी मोटी प्रक्रिया नहीं है, बहुत लंबी प्रक्रिया थी। ये जो आपके सामने लेडी दिख रही हैं, ये है रंजना प्रकाश देसाई। ठीक है, ये सुप्रीम कोर्ट की एक रिटायर्ड जस्टिस है, जज है, जिन्होंने यूजीसी, ये जो यूसीसी जो कमेटी है इसको इनिशिएट किया था प्रोसेस को 27 मई 2022 को। ठीक है, इन्होंने अपना जो ड्राफ्ट है वो 2 फरवरी को सबमिट किया था। ओके, और ये जो बिल है ये टेबल्ड किया गया, अभी रिसेंट की ही news है, ये अभी तक अभी चल रही है। अगर आप न्यूज़पेपर वगैरह को फॉलो करते हैं, मैगजीन्स को, news को, इनको फॉलो करते हैं, तो आप देख पा रहे होंगे बड़ा ही हॉट टॉपिक है, अभी चल रहा है। इन्होंने अपना जो ये ड्राफ्ट था इसको सबमिट किया 2 फरवरी को, और उसके बाद में ये जो बिल था इसके अंदर इंक्लूड किया गया, यूसीसी के अंदर इनकी जो ड्राफ्ट कमेटी, जो ड्राफ्ट था इनको इंक्लूड किया गया, कैबिनेट में, असेंबली में इसको टेबल किया गया और इसको अप्रूव कर दिया गया। ठीक है, इसको 4 वॉल्यूम्स में डिवाइड किया गया है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है बिकॉज ये ऐसी इस तरह की जो प्रक्रिया है, प्रोसेस है, ये आजादी के बाद में पहली बार हो रही है, यूसीसी वाली, यूनिफॉर्म सिविल कोड। ठीक है, पढ़ेंगे यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है, डोंट वरी, इसको पूरा पढ़ेंगे हम लोग।
बिल के अंदर है क्या, ये यूसीसी जो बिल है इसके अंदर क्या है? इसमें यह है कि चाइल्ड मैरिज के ऊपर कंप्लीट बैन लगा दिया गया है, सबसे पहली बात तो ये, ठीक है। इस तरह से जो चाइल्ड मैरिजेस होती थी इनके ऊपर कंप्लीट बैन लग चुका है अब। दूसरा ये है introduce a uniform divorce process. देखो हुआ क्या, अब आप बोलोगे सर चाइल्ड मैरिज तो वैसे भी बैन है, देखो क्रिश्चियन, जैन, सिख्स वगैरह में इनमें और हिंदूज के अंदर तो ऑलरेडी बैन है, पर मुस्लिम्स में जो 18 साल से नीचे की जो बच्चियां होती हैं शरीयत लॉ के अकॉर्डिंग 15 जो ईयर्स है उसके 15 साल से जो बड़ी लड़कियां उनकी शादी हो सकती है। तो अब क्या है, यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब होता है समान, सारे धर्मों को छोड़ दिया गया है, सिटीजन्स को ध्यान में रख के किया गया है। तो अब क्या हो गया, वो मुस्लिम जो लॉ था शरीयत वाला पर्सनल जो लॉ है वो पूरी तरह से वॉइड हो चुका है, ठीक है, इस बिल के आने के बाद में। अब मुस्लिम्स के अंदर भी जो 15 साल से 15 साल के ऊपर था, अब उनका भी 18 साल से ऊपर ही बच्चियों का विवाह हो सकेगा, ठीक है। दूसरा यह कि डिवोर्स प्रोसेस, डिवोर्स की प्रोसेस आपको पता है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग अलग है, अपने हिंदूज में अलग डिवोर्स प्रोसेस होती है। तो अब क्या यूनिफॉर्म एक ही तरह की डिवोर्स प्रोसेस होगी, इस तभी इसको यूनिफॉर्म सिविल कोड कहते हैं, ठीक है। ग्रांट्स इक्वल प्रॉपर्टी राइट्स, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है कि इक्वल प्रॉपर्टी जो राइट्स हैं उनको लाया गया है कि जो जैसे वो बेटा हो या बेटी हो, दोनों का समान हक होगा उनकी पैतृक संपत्तियों के ऊपर या फिर जो प्रॉपर्टी जो भी उनके पेरेंट्स की होती है, ठीक है। अब ये जो तीनों चीजें हैं ये धर्मों को लेकर नहीं होगा। क्या लिख रखा है, रिगार्डलेस ऑफ their religion, जैसे किसी भी धर्म से हो, बट ये सब चीजें इक्वली अप्लाई होगी, एक्सक्लूडिंग शेड्यूल्ड ट्राइब्स। बस एसटीज जो हैं उनको एक्सक्लूड किया गया है, इसके अलावा सारे के सारा इंक्लूड है इसके अंदर, ये आपको याद रखना है। फिर बाद में बड़ा ही एक मुद्दा, ज्वलन ज्वलनशील मुद्दा है, ज्वलिंत मुद्दा चल रहा है पूरे देश में, लिव इन रिलेशनशिप को लेकर, ठीक है। अब ये जो बिल है ये लिव इन रिलेशनशिप्स के ऊपर बड़े ही थोड़े से हो सकते हैं किसी किसी को वियर्ड लगे, अजीब लगे, किसी किसी को सही लगे, तो दोनों तरफ हमको एक पर्सपेक्टिव लेकर चलना है, बायस नहीं होना है। एज ए स्टूडेंट हम लोगों को बायसनेस नहीं रखनी है, पूरा खुले दिमाग से इन सब चीजों को पढ़ना होता है, क्योंकि पक्ष विपक्ष दोनों चीजों में होता है, ठीक है। और हमें दोनों का ही जो दोनों पक्ष हैं उनको सुनना है, समझना है। अब ये जो यूसीसी बिल है इसने क्या कर दिया कि Uttarakhand में जितने भी लिव इन रिलेशनशिप में जो लोग रहते हैं, मतलब मैरिड नहीं है वो, फिर भी वो साथ रहते हैं, उनका रजिस्ट्रेशन जरूरी है, सबसे पहली बात तो, ठीक है, मतलब आपको अगर साथ रहना है बिना शादी के तो आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा गवर्नमेंट पोर्टल पे, साथ ही साथ में आपको अपने पेरेंट्स को भी इंफॉर्म करना होगा। ठीक है, दूसरा यह है कि अगर आपने रजिस्टर नहीं किया और आप पाए गए कि आप साथ रह रहे हैं तो आपको तीन महीने की जेल भी हो सकती है या फिर दस हजार रुपए का फाइन भी हो सकता है। और अगर आप गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हो गवर्नमेंट को, साथ रह रहे हो, गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हो, तो आपको दस हजार रुपए का फाइन और उससे भी ऊपर की पेनल्टीज लग सकती है। साथ में यह है कि अगर लिव इन रिलेशनशिप में कोई रह रहा है तो उनसे जो बच्चे बॉर्न होते हैं उनको फुल लीगल राइट्स दिए जाएंगे, लेजिटिमेट होगा वो बच्चा। ठीक है, साथ ही साथ में यह किया गया है कि लिव इन रिलेशनशिप के बाद में क्या होता है, लड़के हैं वो उनको छोड़ या छोड़ देते हैं या फिर किसी कारणवश वो अलग हो जाते हैं, तो जो वुमन होती हैं वो मेंटेनेंस क्लेम कर सकती हैं। ये देखो नई चीज है। मेंटेनेंस क्लेम जनरली क्या होता है, शादी के बाद में अगर कोई डिवोर्स वगैरह होता है तब होता है, बट लिव इन रिलेशनशिप के अंदर भी अगर छोड़ दिया जा रहा है वुमन को तो वो एंटाइटल्ड होती है। ये देखो लिखा हुआ है, छोड़ी गई वुमन का वो अपना मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है। ठीक है, तो ये है लिव इन रिलेशनशिप में। आपको क्या गलत, इसमें क्या प्रॉब्लम लग रही है, अच्छी बातें लग रही है सारी। जो इसके अपोज, जो अगेंस्ट में है वो ये कह रहे हैं कि अगर आपने रजिस्टर नहीं किया और अगर आप साथ रह रहे हो तो गवर्नमेंट एक तरह से हमारे घरों में घुस सकती है, चेक कर सकती है कि कौन साथ रह रहा है कौन नहीं रह रहा है। तो ये जो अपनी जो फ्रीडम है, फंडामेंटल राइट्स को भी लोग जोड़ रहे हैं इसके अंदर कि जो हमारी फ्रीडम ऑफ चॉइस है उसको ये वॉयलेट कर रही है। ठीक है, ये जो चीजें हैं। साथ ही साथ में इसके विपक्ष में जो है वो लोग ये कहते हैं कि भैया जब एडल्ट हो गए तो वो साथ रहे नहीं रहे आपको क्या मतलब है, गवर्नमेंट क्यों इस चीज में इंटरफेयर कर रही है, पर्सनल लिबर्टी है हमारी, पर्सनल फ्रीडम है, इसमें गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं होना चाहिए। और एक और इसके अंदर महत्वपूर्ण चीज थी कि Uttarakhand में रहने वालों को तो रजिस्ट्रेशन करना ही है, मतलब ये जो लिव इन रिलेशनशिप वाला जो रूल है ना, ये Uttarakhand लोग, Uttarakhand के लिए लोगों के लिए है। ठीक है, बट प्रॉब्लम कहां आ रही है, प्रॉब्लम ये आ रही है कि सपोज करो आ, आप एक Uttarakhand के निवासी हो, वहां का आपके पास मूल निवास प्रमाण पत्र है, आप डोमिसाइल हो Uttarakhand की, और आप रह रहे हो राजस्थान के अंदर लिव इन रिलेशनशिप में, तो आपके ऊपर वो लॉज अप्लाई होंगे। इसका एक ये थोड़ा सा अजीब ही है कि Uttarakhand से बाहर कोई रह रहा है Uttarakhand का वासी, उसके ऊपर भी ये सब चीजें अप्लीकेबल हैं। साथ ही साथ में अगर कोई बाहर से कोई व्यक्ति Uttarakhand के अंदर निवास कर रहा है, रह रहा है और उसके पास Uttarakhand का सर्टिफिकेट नहीं, वो Uttarakhand का डोमिसाइल नहीं है, बट वो लिव इन रिलेशनशिप में रह रह रहा है, तो वो भी ये जो रूल्स हैं वो भी उसके ऊपर अप्लाई हो रहे हैं। तो इसीलिए क्या है, जो इसके अपोज में है वो कहना है ये बहुत ज्यादा ही अननेसेसरी पर्सनल लाइफ में घुस रहा है ये बिल। देखते हैं आगे जैसे जैसे अनफोल्डिंग होगी, जैसे जैसे इसकी और ज्यादा स्क्रूटनरी होगी तो वो आपको अपडेट कर दी जाएगी, ठीक है। अभी तक की तो ये सिचुएशन है। बहुत आर्टिकल्स आएंगे, आपको इनको सबको रीड आउट करना है because important है, हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है पढ़ना, ठीक है। एग्जेम्पशन किसका किया गया है? शेड्यूल्ड ट्राइब्स का एग्जेम्पशन किया गया है। मैंने आपको कहा था कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स को बाहर रखा गया है, जो कि तीन परसेंट है स्टेट की, मतलब जैसे सौ लोग हैं Uttarakhand में तो तीन लोग शेड्यूल्ड कास्ट में है, उनको एग्जेम्पशन दिया गया है। बट ये जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं Uttarakhand के, थोरा वगैरह हैं, जो उनकी पांच ट्राइब्स हैं, उन्होंने अपना डिस्प्लेजर शो किया है कि हमको क्यों ये स्पेशल स्टेटस दिया, हमको ये स्पेशल स्टेटस नहीं चाहिए, हमारे लिए भी ये चीज एप्लीकेबल कीजिए, ये कहा गया है। और गवर्नमेंट ने क्या किया है, शेड्यूल्ड ट्राइब्स को, क्योंकि ये क्या है कि यूनिफॉर्म है, उनके लॉज अलग होते हैं ट्राइबल्स के, इसलिए उनको अलग रखा है एक बार के लिए। अब देखो क्वेश्चन किस तरह से बन सकते हैं कि कौन सी जो ट्राइब्स हैं वो Uttarakhand की इंडिजीनियस ट्राइब है, वहां की लोकल ट्राइब्स हैं। तो ये सारी की सारी जो ट्राइब्स हैं ना, ये वहां की लोकल ट्राइब्स हैं। भोटिया, थारू, राजी, जौनसारी जो ट्राइब्स हैं, इनके ऊपर मैं वीडियो लेकर आऊंगा because ये बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। Uttarakhand की ट्राइब्स हैं, उन वहां पांच ट्राइब्स मेजर मेजर ट्राइब्स हैं, इसकी जो वीडियो है वो जल्दी आपको इसी चैनल के ऊपर अपलोड हुई हुई दिखेगी। उसके बाद में अपोजिशन जो कह रहा है वो यही कह रहा है कि इस बिल को अच्छे से स्टडी नहीं किया गया है, इसको पूरा डिबेट के थ्रू इसको स्टडी किया जाए, इसके ऊपर डिबेट हो, इसके ऊपर बातचीत हो, ऐसे यूनिलेटरली डिसीजन गवर्नमेंट नहीं ले सकती है, ठीक है। साथ ही साथ में अब आप बोलोगे सर ये Uttarakhand के अंदर ही क्यों आया है? Uttarakhand में इसलिए आया है because वहां पे जो गवर्नमेंट है उन्होंने अपने इलेक्शंस के अंदर प्रॉमिस किया था कि हम जब आएंगे तो यूसीसी लेकर आएंगे, और ये जो है इसकी वजह से क्या है, अब जो और दूसरे स्टेट्स हैं ना वो भी इंस्पायर होंगे। कल ही राजस्थान के एक मिनिस्टर ने कहा है कि जैसे Uttarakhand में यूसीसी आया है वैसे ही राजस्थान में लेकर आएंगे, असम में लेकर आएंगे और गुजरात में लेकर आएंगे। तो ऑलरेडी क्या है, एक ये पेंडोरा बॉक्स ओपन हो चुका है, ठीक है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। अभी अभी क्या है, सिर्फ गोवा के अंदर ही कॉमन सिविल लॉ है जो कि इंडिपेंडेंस से पहले ही लागू कर दिया गया था। किस किस के द्वारा? पुर्तगीज के द्वारा, ठीक है। और 1961 के अंदर गोवा भारत के अंदर आ गया था। उसके बाद में भी क्या था, सिविल कोड कंटिन्यू रहा। क्यों? क्योंकि वहां की लोकल पॉपुलेशन कह रही थी कि हमको तो यही चाहिए, यूनिफॉर्म सिविल कोड ही चाहिए, कॉमन सिविल लॉ चाहिए, ठीक है।
अब बात करते हैं कि ये यूसीसी होता क्या है। आप सर बोल रहे हो कि हमें थोड़ा तो आइडिया चल गया, बट एक प्रोफेशनल जो लैंग्वेज होती है वो क्या है, वो ये है कि अभी तक समझ में आ गया, यूनिफॉर्म का मतलब समान, समान कोड सबके लिए। तो common set of laws applicable to all citizens of India, UCC, कि एक, एक देश है तो एक ही तरह का लॉ अप्लीकेबल होना चाहिए, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, कोई भी, अ, जो पर्सनल मैटर्स हो, जैसे कि डिवोर्स, मैरिज, अडॉप्शन, इनहेरिटेंस या फिर सक्सेशन, है ना, ये सारी चीजें एक ही देश है, एक ही तरह का रूल सबके लिए अप्लाई होना चाहिए। अभी क्या होता है, अलग-अलग जो धार्मिक कम्युनिटीज हैं, रिलीजियस कम्युनिटीज हैं इंडिया में, उनके अलग-अलग सबके लॉज हैं, पर्सनल लॉज हैं, जैसे कि Hindu marriage act, Hindu succession act, Indian Christian marriages act, Indian divorce act, Parsi marriage divorce, Parsi marriage and divorce act, ठीक है। साथ ही साथ में Muslim personal laws. Muslim personal laws क्या है, ये उनकी जो रिलीजियस टेक्स्ट हैं, जो धार्मिक पुस्तकें हैं उसके ऊपर है, कोई लिखा हुआ नहीं है, ये सिर्फ पुस्तकों के ऊपर चल रहा है ये लॉ, ठीक है। जैसे कि शरीयत एप्लीकेशन एक्ट, ओके, या फिर मुस्लिम मैरिजेस एक्ट, ये कुछ एक्ट हैं और कुछ उनकी पुस्तकें उनके ऊपर ही चल रहा है। अजम्पशंस नहीं, मतलब उनकी जो पुस्तकें हैं, धार्मिक पुस्तकें, वो उसको फॉलो कर रहे हैं। तो बेसिकली आपको दिख रहा है कितना सारा डिफरेंस और अलग-अलग है, सेम ही देश में रह रहे हैं बट सेम अलग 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 रूल्स अप्लाई हो रहे हैं। डिवोर्स का अलग स्टाइल में है, सेम लड़की मुस्लिम अगर है तो पंद्रह, पंद्रह से ऊपर होती उसकी शादी हो जा रही है, हिंदूज हैं तो वो अठारह साल से ऊपर की शादी होती है। तो ये गैप क्यों, ठीक है, इन ए वे ये अच्छा भी है, इन ए वे ये तो, आ, अलग भी है, क्योंकि एंक्रोचमेंट करता है ये पर्सनल लाइफ्स के ऊपर, तो ये दोनों इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज है, वो तो आगे जब चलेगा और इसकी जो स्क्रूटनी होगी और इसकी जो व्याख्यान होंगे आगे देखेंगे कैसे क्या होता है, ठीक है। अब बात करें कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखो कि ये जो यूसीसी है ये कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है इंडियन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, ये है आर्टिकल 44 के अंदर। क्या है आर्टिकल 44 जो भारत के संविधान में है, जो डीपीएसपी है, directive principle of state policy है, वो एडवोकेट करती है। डीपीएसपीज होते हैं वो किसी भी स्टेट को मजबूर नहीं कर सकती कि आप इसके ऊपर लॉ बनाओ ही, बट उसमें लिखा हुआ है कि सिविल कोड होना चाहिए पूरे देश में। ये एडवोकेट करता है क्या, कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, डीपीएसपी में लिखा हुआ है। जैसे कि Minerva Mills case 1980, Dalmia cement case 1996, ये क्या करते हैं कि जो अपने फंडामेंटल राइट्स हैं और जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं उनके बीच में एक हार्मनी, एकदम दोनों में बंधुत्व रहना चाहिए, ठीक है, जो कि अपना कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर है। तो बेसिकली ये जो लॉ बनाया है ना Uttarakhand ने, वो कॉन्स्टिट्यूशन को वैसे वायलेट नहीं करता है, वो बना सकता है, आर्टिकल 44 उसको अधिकार देता है।
ठीक है। और Uttarakhand की जो स्टेट गवर्नमेंट है वो भी ये कह रही है कि 44, आर्टिकल 44 हमें इजाजत दे रहा है इसलिए हमने बना दिया, ये ऐसे कह रहे हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको समझ में आया होगा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या होता है, कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है, मैंने आपको पूरा डिटेल में समझा दिया है, ठीक है। और Uttarakhand की क्या सिचुएशन है वो हम लोगों ने समझ ली। आने वाली जो वीडियो होगी उसमें हम लोग समझेंगे Uttarakhand के जो ट्राइबल, अपने जो ट्राइब्स हैं Uttarakhand की, उसके बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो यहां से हमको क्या करके जाना है कि इसको एक करंट अफेयर्स भी है, साथ ही साथ में इसमें खूब सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको, जैसे कि ये वाला आर्टिकल है ये आपको याद रखना है, है ना, हमारे पेपर के अंदर पूछा जा सकता है। साथ ही साथ में गोवा को लेकर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि किसके द्वारा ये किया गया था यूनिफॉर्म सिविल कोड गोवा के अंदर इंडिपेंडेंस से पहले, पुर्तगीज के द्वारा। यहां पर फ्रेंच, पुर्तगीज, डच, इंग्लिश चार ऑप्शन आ सकते हैं, राइट। साथ ही साथ में यह पूछा जा सकता है कि गोवा का इंटीग्रेशन इंडिया में कब हुआ था, कौन से साल में हुआ था, आंसर होगा 1961। ओके, एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि Uttarakhand के अंदर कितनी ट्राइबल पॉपुलेशन निवास करती है, उसका आंसर होगा 3%, ठीक है। तो ये सब चीजें हैं। और ये जो नया बिल आया है कि इसमें कितना फाइन लगेगा, ये पूछा जाता है कि कितने महीने की सजा है, 3, 4, 5, 6, आंसर होगा 3। कितना पैसे की जो है फाइन लग रहा है, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, आंसर होगा 10,000, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन है आपको खुद से जनरेट करने हैं। आप ऐसे जब करेंगे तो इजीली कोई सी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो उनको आप क्रैक कर पाएंगे, ठीक है। तो इसी तरह के लेटेस्ट कंटेंट के लिए, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के लिए, एग्जाम रिलेवेंट जो टॉपिक्स होते हैं हम लोग लेकर आते हैं। तो चैनल को जरूर आपको सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि आपके क्या विचार है यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर, आपको क्या लगता है कि ये यूसीसी पूरे देश में आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए, बताइए कमेंट बॉक्स में, मैं वेट करूंगा। Thank you so much.